अगर आप अपने CP plus DVR का जो password है उसको बोल चुके है तो आज मैं आपको बताने हो लो कि आप उस password का कैसे पता कर सकते है तो यहाँ पे मैं आपको बता लो कि यह आपके पास recovery के लिए email ID नहीं है फिर भी आप उस password को यहाँ पर लगा सकते है यहाँ पे मैं आपको बता लो कि जब भी आप CP plus का जो DVR उसको open करते है तो यहाँ पे आपको pattern log का पूचा जाता है जो की आपको याद नहीं होगा तो यहाँ पे आपको नीचे एक option मिलता है जहाँ पे लिखा है forget pattern जो की यहाँ पर आप दिश सकते है तो यहाँ पे यदि आ आपको अपना जो DVR है उसका password याद नहीं तो यहाँ पे forget pattern का option दिया हुए आपको इस पे क्लिक करना है और जब आप इस पे क्लिक करते है तो यहाँ पे आपको password लगाना होता है अब यदि आपको EGNM तो सबको पते होगा क्योंकि EGNM अधिकतर admin ही होता है परन्तु यद rate 123 अब मुझे भी याद नहीं था परन्तु जब यहाँ पे मैंने जिससे भी यह लिया है उनसे बात की तो उन्हों नहीं बताए कि इसका जो password होता है वो होता है admin 123 अब यहाँ पे मैं इस पे क्लिक करता हो तो यहाँ पर यह open हो जाता है इस परकास से आप इस पर क्लिक करके यह जो password लगा कि इसको open कर सकते फिर आप अपना जो DVR है उसकी जो भी setting करना चाहते वो यहाँ पर आप कर सकते क्योंकि अब हमने अपना जो password है वो लगा लिया है वीडियो दिया आपको पसन आए तो वीडियो को like करे शियर करे और इस परकार के और भी वीडियो करना चाह करते हैं तो प्लीज आप हमाई टूप चैल को सब्सक्राइब भी जरूर करें थैंक यू